SAFTA South Asian Free Trade Area, ये जो है SAARC का ही एक्सटेंशन है। तो SAARC जो है वो इस्टेब्लिश हुआ नाइनटीन एटी फाइव में। उसके बाद जो है जो मेंबर कंट्रीज थी उनको लगा कि हमें जो है म्यूचुअल ट्रेड और इकोनॉमिक कॉपरेशन को प्रमोट करना चाहिए जिस एक्सचेंज कंसेशन के थ्रू। तो उन्होंने क्या किया कि नाइनटीन नाइंटी थ्री में SAARC प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो साइन किया, जिसको SAFTA कहते हैं, यानी S A P T A, यानी South Asian Preferential Trade Agreement, to promote mutual trade and economic cooperation through exchange concession. लेकिन फिर धीरे धीरे जो मेंबर को लगा, उन्होंने रिकॉग्नाइज किया कि यहाँ पे और ज़्यादा प्रोग्रेस करने की जरूरत है और बियॉन्ड प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट जो है उनको जाना चाहिए और higher level of trade and economic cooperation की तरफ जाना चाहिए। तो जो है नाइन्थ SAARC समिट में मई नाइनटीन नाइंटी सेवन में ये डिसीजन हुआ कि SAARC को SAFTA में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो ये जो आप SAFTA देख रहे हैं, South Asian Free Trade Area, ये SAARC का ही एक्सटेंशन है। SAARC को SAFTA में कन्वर्ट कर दिया गया। तो पहले SAARC था जिसमें कि एट कंट्रीज जो थी, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये जिन्होंने जो है नाइनटीन नाइंटी थ्री में SAFTA यानी कि प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया। उसके बाद फिर जो है नाइनटीन नाइंटी सेवन में सबमिट हुआ नाइन्थ, उसमें जो है डिसीजन लिया गया कि SAARC को SAFTA में यानी कि फ्री ट्रेड एरिया में जो कन्वर्ट कर दिया गया। तो SAFTA जो है वो इंटर आया, फोर्स में आया first Jan two thousand six को। तो यहाँ पे जो इस SAFTA का जो मेन मोटिव था वो Objective क्या था कि टू एलिमिनेट ट्रेड बैरियर, यानी कि जो ट्रेड बैरियर्स होते हैं उसको एलिमिनेट करना, जिससे कि cross border exchange of goods, services और रिसोर्सेज वो आसानी से हो सके जो मेंबर कंट्रीज हैं। To promote fair competition in free trade area, तो फेयर कंपटीशन जो है वो फ्री ट्रेड एरिया में प्रमोट करना उसको। Considering effective mechanism for implementation and administration for resolution of dispute, यानी कि जो भी मेंबर कंट्रीज में डिस्प्यूट्स होती हैं उसके लिए जो है इफेक्टिव मैकेनिज्म को इंप्लीमेंट करना और एडमिनिस्ट्रेशन करना, जिससे कि डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व कर किया जा सके। To bring transparency and integrity among the nations and provide equal benefit to the countries involved. तो जो SAFTA में कंट्रीज हैं यानी SAARC में जो कंट्रीज हैं उनको जो है ट्रांसपेरेंसी हो और इंटीग्रिटी भी जो उनको प्रोवाइड करे, जिससे कि इक्वल बेनिफिट जो है सभी को मिले, सभी मेंबर कंट्रीज को मिले। To provide special preference to the least developed countries, यानी कि जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्री है अमॉन्ग the members उनको जो है स्पेशल प्रेफरेंस जो है वो प्रोवाइड किया जाए। जैसे कि शुरुआत के जो दो साल थे उसमें इंडिया, पाकिस्तान और श्रीलंका जो साउथ एशिया की कंट्री थी उन्होंने अपनी ड्यूटीज़ को ट्वेंटी परसेंट नीचे लेके आए थे फर्स्ट फेज में। जो फर्स्ट फेज दो साल का था SAFTA का, उसमें जो है ट्वेंटी परसेंट अपनी जो उनके ड्यूटीज़ थी उसको इन्होंने डिक्रीज़ किया था। तो ये स्पेशल प्रेफरेंस हो गया एक तरीके से। तो SAFTA जो है वो SAARC का ही एक्सटेंशन है। SAARC बना पहले, फिर नाइनटीन एटी फाइव में, फिर जो है नाइनटीन नाइंटी थ्री में सा, SAFTA को लिए उन्होंने साइन किया। SAFTA के बाद जो है वो SAFTA आया। SAFTA जो है टू थाउजेंड सिक्स में जो है वो फोर्स में आया। तो ये मेन इंपॉर्टेंट Objective थे SAFTA के। Wish you all the best, keep watching.